गोपालगन जिले के दरगा महले में बुधवार की सुबध दो व्यासाईयों को गोली माद दी गई इससे दोनों गंभीर रूप से घायल हो गया इलाज के लिए उन्हें सदर अस्पताल में भरती कराया गया रात में कुपचार करने के बाद डॉक्टरों ने उन्हें बहतर इलाज के लिए गोरक पूर रेफर कर दिया मिली जानकारी के अनुसार आज बुधवार की सुबध जमीन विवात को लेकर चपल जुत्ता व्यासाईयों कलामुदिन मिया, उर्फ मुन्ना वद्दवावयासाईय मुहमद सोहराब मिया अपनी जमीन पर थे इस दोरान पडोस के कुछ लोग उनके जमीन पर किये गया बॉन्डरी को तोड़ने लगे विरोध करने पर मार्पीट की गई, इसके बाद दोनों को गोली मार दी गई गोली रगने से दोनों का मभीर रूप से जख्मी हो गया गोली बारी की सूचना मिलने के बाद पुलिस मामले की जाज करने दरगा मोहले में जब गई तो उनके उपर भी पत्थराव कर दिया गया, जिससे एक सब इंस्पेक्टर समेथ कई पुलिस करमी चोटील हो गया। हलांकि सूचना मिलने के बाद सरस्टी पीओ नरेश पासवान, नगर इंस्पेक्टर प्रशांत कुमार राय, महिला थाना द्यक्ट अप्शा परवीन, अनुसूची जाती जनल्याती थाना द्यक्ट वस्थावे थाना की पुलिस मौके पर पहुँच कर मामली की जाच कीूँ गुफरान, कलिमुला, अहमद, गुलाब, साहिद, ये लोग आके हम की दियें कि दूस धूर जमीन हमको दीजिये, अगर जमीन नहीं देते हैं तो इसका अंजाम भूगतना पड़ेगा, तो हम लोग इसका बिरोद की हैं कि नहीं देंगे जमीन, जमीन हम लोग का नीजी है अपना है, इसमें से एक धूर नहीं देंगे रंगदारी में आप लोग को, तो बोले लोग कि इसका अंजाम भूगतना पड़ेगा, आज सुबा में आके बंजरी वगर अधा दिये हैं लोग, और गोली मारे हैं लोग दो आदमी को, जिसमें से मेरे चाचा दोनों आदमी ह एक अदमी राजा मेड को दुकान चलाते हैं और एक अदमी फूटवेयर को दुकान चलाते हैं कलामु दिन हुछें, इन लोग को गोली मार के, गाली गोलोज देते, वगया भागे हैं लोग कि जीला परसाशन हम को पुछ नहीं बिगारार, जीला परसाशन के सामने हम बीरो रिपोर्ट, BSRS न्यूज